Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गूगल Chrome browser की हिस्ट्री को अगर आप डिलीट करना चाहो हमेशा के लिए तो किस तरीके से आप डिलीट कर सकते हो जड़ से गूगल Chrome browser की हिस्ट्री को। पूरी जानकारी इस नए वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने Chrome browser की हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको अपने Chrome browser ऐप को ओपन कर लेना है। Chrome browser ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता होगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है हिस्ट्री का। इस पर आपको क्लिक करके यहाँ से हिस्ट्री को आपको पहले तो डिलीट कर लेना है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो कि क्लियर ब्राउजिंग डाटा लिखा हुआ है, इस पर आपको पहले क्लिक करके यहाँ पर आपको क्लियर डाटा वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। इस तरीके से क्लियर वाले ऑप्शन पर फिर से क्लिक कर देना। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से जब हिस्ट्री डिलीट हो जाती है तो यहाँ से आपको बैक हो जाना है। अब बैक होने के बाद फ्रेंड्स, अभी भी आपकी हिस्ट्री बची हुई है, तो उसे कैसे अब दूसरी तरीके से हम कैसे उसे डिलीट कर सकते हैं, तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है सर्च आइकन पर। और सर्च आइकन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है योर एक्टिविटी। इस तरीके से क्रोम में लिखकर सर्च करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको एक वेबसाइट देखने को मिल जाएगी माई एक्टिविटी का, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है और वेट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर एक नया इंटरफेस देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपने गूगल Chrome browser की हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी सर्च हिस्ट्री पूरी की पूरी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आज तक जितने भी आपने सर्च किया होगा वो सारी सर्च हिस्ट्री यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जैसा कि वहाँ से हमने हिस्ट्री को डिलीट किया है बट यहाँ पर भी सेव हुआ रहता है, तो यहाँ से भी डिलीट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ऑल टाइम या ऑलवेज टाइम लिखा होगा, इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। देन उसका फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इस तरीके से टिक होगा, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इस तरीके से अनटिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से सेलेक्ट होगा, इस तरीके से ऑल पे सेलेक्ट होगा, तो यहाँ पर आपको इस पर अनक्लिक कर देना है। देन उसका बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको यहाँ पर जैसा कि गूगल असिस्टेंट हो गया, डिस्कवर हो गया, इस तरीके से आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। जैसा कि यहाँ पर गूगल का सर्च हो गया तो यहाँ पर भी इस तरीके से मैंने क्लिक कर लिया। उसका फ्रेंड्स यहाँ से मान लीजिए अगर क्रोम मिल जाता है तो क्रोम को भी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना इस तरीके से। उसका फ्रेंड्स यहाँ पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नेक्स्ट का, इसी नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स, यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी डिलीट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही डिलीट के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका सर्च हिस्ट्री डिलीट हो जाएगा, यानी कि गूगल Chrome browser से रिलेटेड जो भी सर्च हिस्ट्री आज तक थी फ्रेंड्स, वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी।
जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो, अब दूसरे ऐप का यहाँ पर प्ले स्टोर का देखने को मिल जा रहा है, टैगयू का हिस्ट्री देखने को मिल जा रहा है, बट यहाँ पर गूगल और Chrome की हिस्ट्री देखने को नहीं मिलेगी। यानी कि आप गूगल या Chrome में जो भी आप सर्च किए रहेंगे वो यहाँ पर अब शो होने वाला नहीं है। यानी कि अगर गूगल Chrome की हिस्ट्री को अगर हमेशा के लिए डिलीट करना चाहो और किसी को पता ना चले तो इसी तरीके से आप डिलीट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।